तो शेर विद यू इस दाट जो संचार साथी पोर्टल के जरिये यूजर फोकस्ट रिफॉर्म्स किये गए थे उसके रिजल्ट अच्छे आये है एक्शुल अभी तक डेटा निकलेगा बहुत कम पीरड निकला ही है लेकिन एक साल के बाद में एक्शुल डेटा जब आएग तब आप देखेंगे कि साइबर फ्रॉड की संखिया में एक तरीके से कंट्रोल आएगा विदिन वन येर अफ दिस एंटार प्रोग्राम साइबर फ्रॉड में सिग्निफिकेंट कंट्रोल आएगा ओल्रेडी जो फ्रॉड्स्टर्स जो सेंटर्स पे काम करते थे कुछ सब्सक्राम साइब था है ओल्रेडी वहां से हमको फीडबैग आ रहा है बंकिंग सेक्टर के जरिये से पुलिस के जरिये से इन्ट्रेशन्स के BusinessEC जरिये से आ रहा है कि шиб प्रोले प्रेशरेशी बट वीव उध जिंदीत तो प looking who Worane सेॉ पैस इन्क्रीसस प्रेशरIंॉ significantly क्योंकि देश में जो करीब करीब 90 करोड internet users है digital की दुनिया से जुड़े है digital इंडिया के beneficiaries है उन सब के protection के लिए strongest possible measure लेने चाहिए launch होने के बाद में we have detected and deactivated detected and deactivated 52 lakh connections 52 lakh connections को जो fraudulently obtain किये गए थे गलत paper दिखाके गलत किसी और की ID दिखाके इस तरह से करके 52 lakh fraudulent connections को disconnect किया है then 67,000 dealers को blacklist किया है 67,000 जो sim के dealers होते है SIM बेचते हैं ना SIM card जहां पर बेचते हैं उसके 67,000 dealers को blacklist किया है और उसमें 300 FIRs भी register किये जहां पर clearly intent प्रूव हो रहा था 300 FIR register किये 17,000 ऐसे mobile handsets को block किया है जिसकी report IT चोरी हुई है या fraudulently obtain किया गया है 66,000 WhatsApp accounts को block किया है आपने देखा होगा हाली में बहुत सारे fraudulent messages और fraudulent calls WhatsApp के जरिये से भी आने लग गई थी तो उसके लिए 66,000 WhatsApp accounts को block किया है